धाल जीले के टांडा थाना अंतरगत टांडा में प्रदेश के कांग्रेस प्रतिनिदी का एक वीडियो सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है इस वाइरल वीडियो में आप इस पष्ट रूप से देख सकते हैं कि पूर्व वनमंत्री उमंग सिंगार के करीवी प्रदेश कांग्रेस प्रतिनिदी अशुक मांजी एक महिला और दो लड़तियों से हाता पाई कर लकडी और लाग भूसों से मारपीट करते दिखाई दे र पत्नी वर्षों से अलग अलग रह रहे हैं जब पत्नी और बेटियां भरन पोशन के रूपए लेने पहुचे तो प्रदेश कांग्रेस प्रतिनिदी अशुक मांजी ने उनके साथ मारपीट की फिलाल इस पुरे मामले में तांडा थाना पुलिस ने विभिन्न धाराओं म मामला दर्जिक कर लिया है वाइरन वीडियो को लेकर धार से बाजपा विरायक नीना वर्मा ने आरोपी की खिलाप कड़ी कारवाई की बात कहीं वहीं उन्होंने कहा कि आरोपी आरोपी होता है वर किसी भी पारिटिका नहीं होता उन्होंने कमलनात से भी आरोपी पर कारवाई की मांग की और उन्हें तक्काल निकालने का कहा है भारती नियूस के लिए दार से साविद खान एफम की रेपोर्ट देखी वैसे तो मैंने वीडियो देखा नहीं है लेकिन जैसा भी आप कह रहे हैं आपकी बात पर अकिन करते वे अगर उन्होंने इस तरह का कोई करें है कि महिला के साथ मारपीट करना महिला के साथ किसी अणीर का मन करना कि अपने ओapo सार्व कार्वाई करें क्षसराइन से की सरकार & पार्टी अपनी जdefense करें समाज अपनी भूमी के निभाय गायर परिवार से मुझा आने वाले उस donor सामी में वो इस तरह की हरकत कभी करने की और भी कोई व्यक्ति सोच नहीं पाएगा तो मेरा तो यह है कि पार्टी को उनकी खिलाफ सक्त कारवाई करने चाहिए ततकाल पत से हटाते वे और एफाईर दरज करने चाहिए पिल्कुल एफाईर हो गई है तो उनके अरेस्ट करके उनके उपर सक्त कारवाई की जाए तांडा थाने पर एक महिला जो फरियादिया है इसके द्वार शिकायत की गई थी कि यह संबंदित वेक्ति द्वारा जिसका नाम अशोक मांजी है उसके साथ सारवजनिक स्थान पर मारपीट की गई और उसको हरेस किया गया उस आधार पर विबिन निधाराओं में थाना टांडा के अंतरगर प्रक्रण पंजीबध किया गया है और विवेचना में लिया पतनी है वो दोनों उनकी बेटियां है अशीगरी आरोपी की गरफतारी कर ली जाएगी सब्सक्राइब नाव तो मोस्ट एक्साइटिंग चैनल एवर